Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, jacket, girls sweater, ladies sweater, cardigan, koti, jacket, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सेवन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से first base row, first base row में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो। ये बेस रो हमारी रिपीट नहीं होगी। फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। नेक्स्ट हमने इन्हीं सात फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे। तो देखिए ये दो फंदे हमने उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। जो हमारी फर्स्ट बेस रो आएगी उसमें हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे और लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। ये बेस रो हमारी रिपीट नहीं होगी। अब देखिए रॉन्ग साइड से हमारा पैटर्न आएगा। रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये पैटर्न हमारा सेवन के मल्टीपल में आएगा। सात फंदों में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए सात फंदों में से हमने दो फंदे सीधे बुने। दो फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए धागा अपनी साइड है और ऐसे सिलाई में दो बार धागे को लपेटेंगे। इस तरीके से एक फंदे को हम डबल रोल करके बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुने।
एक, दो, तीन, ये देखिए। फिर नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। धागा अपनी ही साइड रहेगा। और ये देखिए दो बार सिलाई में हमने धागा लपेटा और इस फंदे को बुन लेना। इस तरीके से ये फंदा हमारा डबल रोल करके आ गया। तो देखिए इन्हीं सात फंदों का प्रोसेस हम आगे रिपीट करेंगे। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे जितने भी फंदे होंगे पैटर्न की फर्स्ट रो में हमने यही प्रोसेस बार बार रिपीट करते जाना है। देखिए धागा पीछे करेंगे इस तरीके से, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो है। फिर धागा अपनी साइड, देखिए नेक्स्ट फंदे को हम ऐसे डबल रोल करके बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट फंदे को हमने डबल रोल करके बुन लेना है और लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे आएंगे। धागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे ये पैटर्न वाले पांच फंदे आ जाते। अब देखिए ये जो डबल रोल वाला फंदा है इसको ऐसे सिंगल करेंगे और इसको ऐसे सिलाई से उतार लेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको सीधा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने सिलाई से उतारा इसको हम ऐसे लेफ्ट नीडल से उठा लेंगे और इस फंदे को भी सीधा बुनेंगे। ये देखिए फिर अब नेक्स्ट देखिए जो फंदा आएगा इसको सीधा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे भी हमें ट्विस्ट करके बुनने हैं। तो देखिए जो सेकंड नंबर का डबल रोल वाला फंदा है इसको पहले बुनेंगे। तो देखिए इस फंदे को ऐसे आगे की साइड से राइट नीडल में उठाएंगे, आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, इसको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में। अब देखिए ये डबल रोल वाला फंदा सिंगल हो गया। अब इसको ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। तो देखिए ये सात फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। यही प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए डबल रोल वाला फंदा ऐसे सिंगल करेंगे और इसको ऐसे सिलाई से उतारेंगे। फिर सेकंड नंबर का फंदा पहले बुनेंगे। अब देखिए फर्स्ट नंबर का फंदा बुनेंगे तो इसको उठाएंगे लेफ्ट नीडल में और देखिए ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालते हुए इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट सेकंड नंबर का देखिए जो डबल रोल वाला फंदा है इसको आगे लाएंगे, और आगे वाला फंदा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जो डबल रोल वाला फंदा था इसको पहले बुनेंगे, फिर देखिए नेक्स्ट फंदा बुन लेंगे। ये देखिए अब हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से सेकंड रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है और लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई और यहाँ पे हमारा ये पैटर्न भी कंप्लीट हो गया। ये पैटर्न हमारा दो ही सिलाइयों का पैटर्न है। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन। अब नेक्स्ट फंदा हमने डबल रोल करके बुन लेना है, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर देखिए नेक्स्ट फंदा डबल रोल करके आएगा, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से जो हमारी फोर्थ रो आएगी उसको हम पैटर्न की सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं दो सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.